मूंग फली की चिक्की के लिए सबसे पहले गुड के शर्वत को उबाला जाता है गरम गरम भट्टी के उपर उसके बाद उसके अंदर डाले जाते हैं छिली हुई मूंग फली के दाने फिर उसको अच्छे से मिक्स किया जाता है गुड के साथ फिर ठंडा करने के लिए उसक वो हम लोगों तक पहुचाया जाता है